नमस्कार दोस्तों, मैं Mukeshpreet Singh फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel पे। अब तक 6 पार्ट इसके हो चुके हैं। 7वें पार्ट के अंदर हम करने जा रहे हैं केंद्रीय प्रवृत्ति के माप, जिसके अंदर 3 टॉपिक है अपने सिलेबस में, mean, median और मोड, मतलब माध्य, माध्यिका और बहूलक, जिसमें से 2 टॉपिक आज कर लेंगे, माध्य और बहूलक। माध्यिका नेक्स्ट वीडियो में आपका कंप्लीट हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आप नई नई वीडियोस के साथ अप टू डेट रहें। और जितना हो सके वीडियो को शेयर करें। अगर आप वीडियो को पसंद करते हैं तो आप लाइक ज़रूर करें और कमेंट भी करें कि आपको वीडियो कैसी लगी। देखिए दोस्तों, टॉपिक है अपना केंद्रीय प्रवृत्ति के माप यानी मेजर्स ऑफ Central tendency, जिसके अंदर 3 टॉपिक हमारे सिलेबस में है, mean, median और mode of grouped and ungrouped data. मतलब एक तो ग्रुप के अंदर डाटा होता है और एक बिना ग्रुप के सीधा डाटा दे दिया जाता है। तो दोनों तरह के हैं अपने सिलेबस में और अपने दोनों तरह के कंप्लीट करेंगे। पहले देखते हैं माध्य, जिसको हिंदी में अपने क्या कहेंगे, माध्य, या आप इसको समांतर माध्य कह सकते हैं। औसत भी यही होता है, एवरेज। तो इसमें पहले टाइप का देखते हैं अपने अनग्रुप्ड डाटा के अंदर। यदि किसी पेपर में 10 विद्यार्थियों के प्राप्तांक 10 में से क्रमशः 5, 4, 8, 10, 7, 0, 0, 3, 5 और 8 हैं, तो इनका माध्य क्या होगा? एज it is question आपके एग्जाम में आएंगे कि आपको कुछ एक अंक दिए होंगे, कुछ एक राशियां दी होगी और आपको उनका माध्य पूछेगा टाइप फर्स्ट के अंदर। तो इसमें हमारा सूत्र क्या रहेगा, प्रेक्षणों का योग बटा में इनकी कुल संख्या। प्रेक्षण का मतलब है यहाँ पे ऑब्जर्वेशन, यानी जो हमारे पास राशियां दी हुई है उनका ऊपर योग आएगा और कितनी राशियां हैं वो डिवाइड में आएगा। और इसका फॉर्मूला क्या रहता है, समेशन एक्स अपॉन में एन। तो हम इन सब को प्लस करेंगे, 5 + 4 + 8 करते हुए सभी कुल 10 राशियाँ तो बटा में 10। चाहे इनमें से 2 रकमों में 0 आ रहा है, 2 राशियाँ 0 है, लेकिन फिर भी हम टोटल अंक काउंट करेंगे तो टोटल कितने हैं, 10। अब ऊपर वाले का योग किया तो कितना आ रहा है, 50 अपॉन में 10, यानी 5 इसका क्या है, mean है, माध्य है।
आपके लिए क्वेश्चन है यहाँ पे, आप इसका सॉल्यूशन कीजिए और कमेंट में बताइए आपका mean क्या आया है। क्वेश्चन है x दिया हुआ आपको 4 3 2 3 4 5 7 9 10 15 एंड 11 का mean क्या होगा। तो आपको माध्य बताना है, इसका माध्य क्या होगा। आपको नेक्स्ट वीडियो में इस क्वेश्चन का जवाब मिल जाएगा। दूसरा टाइप है, दूसरा मेथड है करने का, किस टाइप का दूसरा मेथड है वो देखते हैं। यहाँ पे x आपको क्लास इंटरवल वर्ग अंतराल के अंदर दिया होगा, जैसे ऊपर दिया हुआ है 0 से 2, 2 से 4, 4 से 6, 6 से 8, 8 से 10, 10 से 12, 12 से 14, और साथ ही उसकी फ्रीक्वेंसी दी होगी यानी बारंबारता f के रूप में 1 2 1 5 6 2 3। तो आपको कहेगा कि माध्य ज्ञात कीजिए, mean ज्ञात कीजिए। तो बेसिकली इसको करने की तीन विधियां हैं, कल्पित माध्य, प्रत्यक्ष विधि और पग विचलन या पद विचलन विधि। हम एग्जाम के अंदर सिंपल विधि से करेंगे, प्रत्यक्ष विधि से। तो कैसे करना है क्वेश्चन को, पहले आप x और f को लिख लें, फिर उसके बाद आपने x लिखना है। पहला जो x दिया हुआ है वो वर्ग अंतराल है, CI class interval. फिर वहाँ से आप x निकालेंगे। X क्या होगा, इनका मध्य मान, जैसे 0 और 2 है तो आप 0 और 2 के मध्य क्या आएगा, बिल्कुल मध्य में 1। दूसरा तरीका है आप इन दोनों को प्लस करें, 0 प्लस 2 और 2 से भाग कर दें, ठीक है। ऐसे अगले क्लास इंटरवल में वर्ग अंतराल में देखेंगे तो 2-4 है, ठीक है, 2 से 4 यानी 2 प्लस 4 करेंगे 6, बटा में 2 करेंगे 3। ऐसे ही x का मान प्राप्त हो जाएगा अपने को 5, 7, 9, 11 और 13, रेड पेन से लिखा हुआ। फिर उससे अगले मेथड में अपने क्या करेंगे, f और x का गुना, जो कि सिंपल करना है। 1 को 1 से गुना करेंगे 1, 2 को 3 से करेंगे 6, एज it is आगे चलता रहेगा। फॉर्मूला आपका क्या रहेगा, फॉर्मूला है समांतर माध्य या माध्य निकालने का, सिग्मा एफ एक्स बटा में सिग्मा एफ, यानी आपने एफ और एक्स का जो योग है वो लिखना है और उसके डिवाइड में किसका योग आएगा, एफ का योग आएगा। एक्स का नहीं लिखना, आपने एफ का योग लिखना है। तो आप जब इसको सॉल्व करोगे तो 8.1 जो कि इसका क्या आएगा, माध्य आएगा। सिर्फ इतना ही करना है। आपने सबसे पहले जैसा क्वेश्चन दिया वैसे लिखोगे, वहाँ से x ज्ञात करोगे, f और x का गुना करोगे, गुना करने के बाद fx का योग और f का योग निकालोगे और भाग कर दोगे, ये आपका माध्य प्राप्त होगा। दो ही तरीके थे, एक तो पीछे हमने कर लिया अनग्रुप्ड डाटा का, एक ये है ग्रुप के अंदर अगर डाटा दिया हो तो।
देखते हैं अगला टॉपिक हमारा आज का था बहूलक। बहूलक के अंदर सबसे पहले देखेंगे टाइप फर्स्ट, जिसके अंदर सिंपल है। अगर आपको जैसे माध्य के अंदर टाइप फर्स्ट था, सिंपल अनग्रुप्ड डाटा के अंदर आपको सीधी संख्याएं या आंकड़े दे दिए जाएंगे और आपको जैसे माध्य पूछा था वैसे ही बहूलक पूछ ले तो बहूलक निकालने का एक ही तरीका है कि जो मोस्ट फ्रीक्वेंट वैल्यू है, सर्वाधिक बारंबारता वाली, जो सबसे ज़्यादा बार क्या हो रही है, रिपीट हो रही है, वही उन आंकड़ों की क्या होगा, बहूलक होगा या मोड होगा। जैसे यहाँ क्वेश्चन लिखा है, यदि किसी एग्जाम में प्राप्तांक क्रमशः, ये सारे प्राप्तांक दिए हुए हैं और आपसे पूछ लिया तो उपरोक्त आंकड़ों का बहुलक क्या होगा। तो इसमें आप गौर से देखिए 50 जो है वो बार बार रिपीट हो रहे हैं, लगभग 5 से 6 बार। आप इसको काउंट करके देखेंगे तो 5 बार इसके अंदर 50 आ रहा है, तो इसका बहुलक क्या होगा, 50, क्योंकि 5 से ज़्यादा बार या 5 के बराबर कोई भी संख्या रिपीट नहीं हो रही है। अगर इन केस एक से ज़्यादा संख्याओं का जो बारंबारता है वो सबसे ज़्यादा भी हो और बराबर भी हो, जैसे 50 यहाँ पे 5 बार आया है, इसी के साथ अगर कोई और राशि भी 5 बार आ रही होती तो वो बहुलक उन दोनों को मानते अपने। आगे देखते हैं टाइप 2 वर्गीकृत बारंबारता बंटन में, यानी यहाँ पे आपके पास ग्रुप्ड डाटा आएगा सारे का सारा, जैसे माध्य के अंदर हमने टाइप 2 किया था। तो यहाँ क्या है, एक एग्जाम्पल दिया है, एक सर्वेक्षण में किसी मोहल्ले के 20 परिवारों के सदस्यों की संख्या से संबंधित निम्नलिखित आंकड़े प्राप्त हुए हैं। परिवार में सदस्य संख्या ऊपर लिखी है और नीचे परिवारों की संख्या है। देखते हैं, पहले टाइप दिया है 1-3, यानी 1 से 3 सदस्य वाले परिवारों की संख्या कितनी है, 7। फिर 3 से 5 सदस्य हैं जिन परिवारों में, ऐसे परिवार कितने हैं, 8। सेम ऐसे आगे लिखा हुआ है। तो इनका बहुलक निकालने के लिए हमें सबसे अच्छा तरीका है बहुलक। अगर एग्जाम में बहुलक आता है आपके, मान के चलिए आपके मार्क्स कहीं नहीं गए, क्योंकि बहुलक के लिए ना टेबल बनानी पड़ती है हमें, ना कुछ और मत्थापच्ची करनी पड़ती। तो देखिए करना कैसे है। यहाँ पे परिवारों की संख्या जो कि फ्रीक्वेंसी है, बारंबारता है, इसमें सबसे बड़ी संख्या है 8। बस आपको यही ढूंढना है कि जहाँ हमने सबसे बड़ी संख्या मिल गई वहीं से हमारा क्वेश्चन स्टार्ट होगा। तो बहुलक का सूत्र क्या है? बहुलक का सूत्र एक्चुअली ये है कि L plus F1 minus F0 upon में 2F1 minus F0 minus F2 into H। याद करने का तरीका आपके पास बहुत आसान है। आप राइट साइड में देखिए, मैंने लिखा है 10 और 102।
बस यही ध्यान रखना है कि फॉर्मूला अगर बहूलक का पूछे तो आपके माइंड में क्या आना चाहिए, 10/102। फिर मैंने अगले स्टेप में क्या किया, सब जगह F लगाया और माइनस लगा दिया। नीचे जो F1 बनेगा उसके सामने मैंने 2 और मल्टीप्लाई में कर दिया, बस। और आपको कुछ भी याद नहीं रखना। सबसे पहले 10/102, फिर हमने F लगाना है, F1 minus F0, नीचे क्या लिखना है 2F1 minus F0 minus F2। फिर थर्ड स्टेप में आपको फॉर्मूला बनाने के लिए क्या करना है, प्लस L और इंटू H। ठीक है, अब देखते हैं। टेबल अपने पास दी हुई थी, क्लास इंटरवल था और फ्रीक्वेंसी थी। सबसे बड़ी वैल्यू जो कि 8 है, उसके सामने हम F लिखेंगे, एक F ऊपर लिखेंगे उससे और एक F नीचे, यानी 7 और 2 के सामने। अब इनको नंबरिंग कैसे देनी है, 3 F लिखने के बाद ऊपर से काउंटिंग स्टार्ट करेंगे 0, 1 और 2। सबसे बड़ी संख्या F1, उससे पहले वाली संख्या F0 और F1 के बाद वाली संख्या F2। अब हमें सिर्फ L और H की आवश्यकता है। L निकालने के लिए जो हमने सबसे बड़ी फ्रीक्वेंसी देखी है बारंबारता 8, उसके सामने क्लास इंटरवल में सबसे छोटी संख्या देखनी है, यानी 3 और 5 है तो 3 जो है वो आपका L होगा। ठीक है, और H class interval का डिफरेंस है कि 1 और 3 के बीच में कितना डिफरेंस, माइनस करके देख लीजिए 2, तो H कितना आ जाएगा 2। तो अपनी सारी वैल्यूज़ पुट करनी है फॉर्मूला के अंदर। फॉर्मूला याद करना अब आसान है, फॉर्मूले में पुट करें और उसके बाद में आपका क्वेश्चन का सॉल्यूशन, आपका आंसर आपके सामने होगा। आपके लिए यहाँ एक क्वेश्चन है, आप क्वेश्चन ध्यान से पढ़ें और इसका आंसर जो है वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपका आंसर क्या आया है। आज की वीडियो में इतना ही, और अगर आपके कोई डाउट हैं या क्वेश्चन है आपके कुछ भी तो आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वीडियो को जितना हो सके आप शेयर कीजिए, लाइक करें और जो क्वेश्चंस हैं पूछे हुए उनका कमेंट में ज़रूर बताएं आंसर। और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।